भगवान की मर्जी के आगे हम कुछ नहीं हैं, जानते हैं दोस्तों इस कहानी से एक आदमी मंदिर में सेवक था, उसका काम मंदिर की साफ सफाई करना था भक्तों और शर्धालूओं द्वारा दिये गए ज्यान से वे थोड़ा बहुत उसे मंदिर के पुजारी द्वारा दे दिया जाता था इसे से उसका गुजर बसर चल रहा था, वे अपनी जिन्दगी से बहुत परिशान और दुखी था मंदिर में काम करते करते, वे दिन भर अपनी जिन्दगी को लेकर शिकायते करता रहता एक दिन शिकायत करते हुए, वे भगवान से बोला भगवान जी, आपके जिन्दगी कितनी आसान है, आपको बस एक जगह आराम से खड़े रहना होता है मेरी जिन्दगी को देखो कितनी कठिन है जिन्दगी और मैं जी रहा हूँ दिन भर कड़ी मेनत करता हूँ तब कहीं 2 जून की रोटी नसीब हो पाती है काश मेरी जिन्दगी भी आपकी तरह ही होती ये सुनकर भगवान जी बोले तुम जैसा सोच रहे हो वैसा नहीं है मेरी जगे रहना बिल्कुल भी आसान नहीं है मुझे बहुत सारी चीजों को देखना पड़ता है बहुत सी विवस्ताईं करनी पड़ती है ये हर किसी के बस की बात नहीं है भगवान जी कैसे बात कर रही है ये आप क्या कह रहे हैं? आपका काम असानी तो है? आपकी तरह मैं भी दिन भर खड़े रह सकता हूँ इसमें कौन सी बड़ी बात है? मंदिर का सेवक बोला तुम नहीं कर पाओगे? इस काम में भोती धहरे के आवशिकता पड़ती है भगवान जी बोले मैं जरूर कर पाओँगा आप मुझे अपनी जिन्दगी का एक दिन दीजिए आप जैसा बताएंगे मैं वैसा ही करूँगा मंदिर का सेवक जिद करने लगा उसकी जिद के आगे भगवान मान गए और बोले ठीक है आज पूरा दिन तुम मेरी जिन्दगी जीओ मैं तुम्हारी जिन्दगी जीता हूँ लेकिन मेरी जिन्दगी जीने के लिए तुम्हे कुछ शर्त माननी होगी मैं हर शर्त मानने को तयार हूँ भगवान जी सेवक बोला ठीक है तो ध्यान से सुनो मंदिर में दिन भर बहुत से लोग आएंगे और तुमसे बहुत से कुछ कहेंगे तुम्हें अच्छा बोलोगे तो बुरा कुछ कहेंगे कुछ तुम्हें कुछ कहेंगे तुम्हें किसी भी बात का चुप चाप एक जगह रहकर मूर्ती की तरह खड़े रहकर धहरे के साथ सुननी है और उन पर कोई परतिकिर्या नहीं देनी सेवक मान गया भगवान और उसने अपनी जिंदगी एक दिन के लिए आपस में बदल ले सेवक भगवान की जगए मूर्ति बनकर खड़ा हो गया भगवान मंदिर की साफ सफाई का काम निप्टा कर वहां से चले गए कुछ समय बीतने के बाद मंदिर में एक धनी वेपारी आया भगवान से प्रातना करते हुए बोला भगवान जी मैं एक फैक्टरी डाल रहा हूँ मुझे आशिरवाद दीजिए कि ये फैक्टरी अच्छी तरह चले और मैं भी इससे मुनाफा कमा सकूँ प्रातना करने के वाद वहें परमान करने के लिए जैसे ही नीचे दुका तो उसका बटवा नीचे गिर गया जब वहां वहां से जाने लगा तो भगवान की जगें खड़े मंदिर का सेवक कमन हुआ कि उसे कुछ बता दे कि उसका बटवा नीचे गिर गया है लेकिन शर्त कि अनुसार उसे चुप रहना था इसलिए वह कुछ नहीं बोला और खामोश खड़ा रहा इसके तुरंट बाद वहां एक गरीब आदमी आया और वो भगवान जी से बोला भगवान जी बहुत गरीबी से जीवन काट रहा हूँ परिवार का पेट पालना है मां की दवाई की विवस्ता करनी है समझ नहीं पा रहा कि इतना सब कैसे करूँ आज देखो मेरे पास दो रुपे हैं इसमें से मैं क्या कर पाऊंगा आप ही कुछ चमतकार करो और मेरे लिए धन के ववस्ता करो वह गरीब आदमी गिड़ गिड़ाने लगा प्राथना करने के बाद जैसे ही वह जाने को हुआ उसे नीचे गिरा हुआ वे पारी का वो बटवा दिखाई दिया उसने बटवा उठा लिया और भगवान को धन्यवाद देते हुँ बोला भगवान जी आप धन्य हैं आपने मेरी प्राथना इतनी जल्दी सुन ले इन पैसों से मेरा परिवार कुछ दिन भोजन कर सकता है मां की दवाई विवकी विवस्ता हो जाएगी भगवान को धन्यवाद दे कर वे वहां से जाने लगा और वो बहुत ही खुश हो गया राजी हो गया कि भगवान ने उसकी सुन ली तब भगवान बने मंदिर के सेवक का मन हुआ कि उसे बता दे कि ये बटवा तो वेपारी का है उसे मैंने मनान उसे मैंने नहीं दिया वह जो कर रहा है वह तो चोरी है वो सब सेवक बताना चाह रहा था लेकिन वह चुप रहने के लिए विवस्त था इसलिए मन मार कर चुप चाप खड़ा रहा मंदिर में आने वाला तीसरा विक्ती एक नाविक था वह चोदा दिन के लिए समुंदरी यात्रा पर जा रहा था भगवान से उसने प्रात्ना की कि हे भगवन यात्रा सुरक्षित रहे और वह सै कुसल वापस आ सके वह प्रात्ना करके ही जा रहा था कि धनी वेपारी वहां आ गया वह अपने साथ पुलिस भी लेकर आया था नाविक को देखकर वह पुलिस से बोला मेरे बाद ये मंदिर में आया है जरूर अशी ने मेरा बटवा चुराया होगा आप इसे ग्रिफतार कर लीजिए पुलिस नाविक को पकड़ कर ले जाने लगी भगवान बने आदमी को अपने सामने होता हुआ ये अन्याय सहन नहीं हुआ वो सेवक ये इसे सहन नहीं कर पाया सर्थ के अनुशार उसे चुप रहना था लेकिन उसे लगा कि बहुत गल्थ हो चुका है यदि अब मैं चुप रहा तो एक बेकसूर आदमी को व्यर्थ में ही सजा भुगतनी पड़ेगी उसने अपनी चुपी तोड़ते हुए कहा आप गलत व्यक्ति को पकड़ के ले जा रही है ये बटवा इस नाविक ने नहीं बलकि इसके पहले आया एक गरीब व्यक्ति ने चुराया है मैं भगवान हूँ और मैंने सब देखा है पुलिस भगवान की बात कैसे मानती उनकी बात मान कर उन्हें नाविक को छोड़ दिया क्योंकि फिर पुलिस ने माना कि ये तो भगवान खुद बोल रहे हैं जिसने बटवा लिया था शाम को जब वैभवान वापस आये तो मंदिर के सेवक ने पूरे दिन का वरदान्त सुनाया उन्हें गरव के साथ बताया कि आज मैंने एक व्यक्ति के साथ अन्याय होने से रोक दिया वो अपनी बड़ाई खुद किये जा रहा था सेवक देखिए आपकी जिन्दगी जीकर आज मैंने कितना अच्छा और महान काम किया वो बहुत सेवक खुश था उसकी ये सारी बाते सुनकर भगवान बोले ये तुमने क्या किया मैंने तुमसे कहा था कि चुट चाप मूर्ती बनकर खड़े रहना लेकिन वैसा नय करके तुमने मेरी पूरी योजना पर पानी फेर दिया उस धनी वैक्ती ने बुरे करम करने पर इतना धन कमाया है यदि उस में से कुछ पैसे गरीब आदमी को मिल जाते हैं तो उसका भला हो जाता है और वेपारी के कुछ पाप पाप भी उसके कम हो जाते हैं जिस नावी को तुमने समुंदरी यातरा पर भेज दिया था वह अब जीवित वापिस नहीं आ पाएगा समुंदर में बहुत बड़ा तुफान आने वाला है यदि वह कुछ दिन जेल में रहता तो कम से कम बच जाता सेव को यह सुनकर एहसास हुआ कि वह तो बस वही देख पाया जो उस समय उसके सामने आँखों के सामने घटित हुआ उसके पीछे की सच्चाई को वो नहीं जान पाया क्योंकि वो एक सेवक था नहीं कि एक भगवान था जबकि भगवान जीवन के हर पहलू पर अपनी विचार, अपनी योजनाए बनाते हैं क्योंकि भगवान की मर्जी के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता और लोगों के जीवन को भगवान उनीक अनुसार चलाते हैं जैसा होना चाहिए तो दोस्तो इस कहानी से हमने ये सीखा कि हम सब भी भगवान की योजनाओं को नहीं समझ पाते जब हमारे साथ कुछ गलत हो रहा होता है या हमारे इसाब से कुछ नहीं हो रहा होता है तो हम अपना धैर्यक होकर भगवान को दोस्ट देने लगते हैं हम ये नहीं समझ पाते कि इन सब के पीछे भगवान की कोई ने कोई योजना अवश्य जरूर छुपी हुई होती है ऐसे समय में हमें भगवान पर विश्वास बना कर धैर्य धारन करने की आवश्यक्ता होती है क्योंकि भगवान ने जो हमारे लिए सोचा होता है वो सरप्रिय होता है इसलिए चिंता ने करें यदि आपकी मर्जी से कुछ नहीं हो रहा है तो इसका अर्थ है कि भगवान की मर्जी से जो कुछ हो रहा है वो भगवान की इच्छा है भले ही देर से ही सही लेकिन भगवान की मर्जी से सब हमारे साथ अच्छा ही हो रहा है क्योंकि भगवान की मर्जी के बगर पत्ता नहीं हिलता भगवान ही है जो अपनी इच्छा से मनुष्य को चलाते हैं मानते हैं कि हम अपने करम से अपने जीवन को अच्छा बनाते हैं लेकिन ये सब हमारे भगवान मालिक की देन है आशा करती हूँ ये छोटी सी मोरल स्टोरी आपको पसंद आई होगी कहानी वीडियो अच्छे लगे हमसे जुड़े चैनल को सस्क्राइब करें पूरी कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत आभार तब तक के लिए नमस्कार